पस्च में उत्त प्रदेश में सुलब न्याय के लिए हाइकोट बैंच के स्थापना बेहद अनिवार्य हो गई है हाइकोट बैंच स्थापना केंद्वे संघर्ट समीती ने अब इस मांग को लेकर देश के प्रधान मत्री नरेंद्र मोदी से मिलने का निया दिया है इसके लिए बड़ी संख्या में अधिवक्ता 25 नौवंबर को गौतम बुध नगर परी चौके निकट इखटा होंगे और फिर जलूस की शकल में पीएम मोदी से मुलाकात के लिए जेवर एयरपोर्ट की तरफ प्रस्थान करेंगे तरफसल 25 नौवंबर को पीएम मोदी जेवर एयरपोर्ट का उधगाटन करने पहुँच रहे हैं इसी दोरान अधिवक्ता अपनी मांग को लेकर पीएम से मिलने की कोशिश करेंगे समीती के चेर्मेन वे मेरट बार एशोशेशन मेरट के अध्यक्स महावीरत्यागी वे महामंत्री सचिन चौधरी ने आज इस बारे में मीडिया से यह बात की पश्चमी उत्तर प्रदेश की समस्त, जंता, वाधकारी, व्यापारी सभी लोग चाहते हैं के पश्चमी उत्तर प्रदेश में कहीं भी बेंच की स्थापना हो इतनी भी पार्टियां हमारी हैं जो भी राजनेतिक दल हैं सभी के मैनिफेस्टों में हैं कि पब्लिक को सस्ता और सुलब ने आये दिलाया जाए उसी की मांग हम लोग कर रहे हैं प्रधान मंत्री से कोई समय लिया आप लोगों नहीं मिले तो क्या अंदुलन करें में कि देखिए हमारे द्वारा अभी हाल फिलाल में पहले भी पत्र दिये गये हैं समय मांगा गया है लेकिन अभी 16 तारीक को 16 11 2021 को भी प्रधान मंत्री को हमने पत्र द्वारा प्रधान किया जाएं जिससे हम अपना मांग पत्र प्रस्तूत कर सकें और अपनी मांगों को अपने आपके सामने संबुक रख सकें क्या वेस्टन यूपी का कोई जन प्रतिनिती इतना साहस नहीं रखता है कि आपकी मुलाकात प्रधान मंत्री से कराता है कि सही बात यह है कि हमने कोई जन प्रतिनिती नहीं छोड़ा जिस से हमने रिक्वेस्ट ना कियो कि हमें समय दिलाए जाए और इसके लिए सर इस समय कल भी हमारी मानिय मंत्री जी संजी उबालियान जी से बात चीत हुई पर सो भी बात हुई उससे पहले दिन भी बात हुई है हमारे अनिल ज से कराएंगे लेकिन अभी तक किसी प्रकार का ना तो हमारे पत्र का कोई जबाब आया है प्रदान मंत्री ओफिस से और नहीं अभी तक बालियान साब का कल से अरब तक कोई फोन आया है कि आपको अमुक टाइम दिया गया और फला जगे आपकी मुलाकात होगी आपका हम लोग दिनांग पचिस तारीक तो दस बजे परी चोक से तीन सो मीटर आगे जीरो पोइंट पर इकटा होगे जहां से यमना एक्सप्रेस भी इकटा होता है वहीं पर सभी जीलों के अधिवक्ता अपनी बस बसों में सवार होकर पहुचेंगे और वहां से इकटे होकर जितनी भी बसे होंगी सब एयर बोर्ड जहां सिलानियास होगा वहां के लिए कोच करेंगे यदि कहीं रोका जाएगा हमें मांध पत्र देने से तो हम आंदोलन रथ होंगे जाम लगाएंगे प्रधर्शन करेंगे धर ना देंगे इस खबर में फिलाल इतना ही है आप देखते रिए फस्टबाइट.टीवी नमस्कार